दोस्तों जब भी आप कहीं भी call लगाते हैं अपने mobile phone से तो ऐसे मैं आपको जरूरत परती है mobile network के और जहां पर mobile network एवेलेबल नहीं रहता है tower के unavailability के कारण वहां पर क्या होता है call लगता नहीं है या call में जो है problem होने लगती है अगर network properly नहीं मिलता है तो लेकिन मैं अगर आपको यह कहूँ कि अब आप without mobile signal या mobile network के भी आप phone लगा सकते हैं और बढ़ियां तरीके से बात कर सकते हैं और यह जो problem हो रही थी call drop की समस्या और इसके बाद interference की समस्या और इसके साथ साथ जो है अबास सही से नहीं आना पहुत सारे जो network में problem हो जाती थी करेंगे तो यह सारे problem हो जाएंगे और यह नए technology कर दिया है और बहुत जल्दी जो सारे operator इसको implement करेंगे क्या आप जानना चाहते हैं अगर जानना चाहते हैं इस वीडियो को continue देखती रहें हेलो दोस्तों मैं हूँ आजए और आप देख रहे हैं as informal देखें दोस्तों मैं बात का रॉंग भी ओ वाइफाई एक्चुली लेटेस्ट इंफर्मेशन यह है कि एर टेक इस चीज को implement कर दिया है और आपको बहुत जल्द आपके आसपास के जो भी एडिया है वहां पे भी वाइफाई वाला फैसलिटी यो देखने को मिलेगा इसके लिए थोड़ा सा ड बनते है वाइस आओर वहां लटता था तो यह बताएगे बहुति सबसे पहले कि लेख सिऑो लाया और जब लाया तो क्या जो का सीम किसी भी फोन में चलता था क्यों जो वोल्टी सपोर्ड था और उससीग एप से अप्लिकेशन डाउनलोड करना परता था तब जाकर के कॉल लगता था इसके बाद क्या हुआ जन्रली जो भी फॉनले टेस्ट लाउंच होना शुरूब है वो सा वॉल्टी सपोर्ट होने लगा और आज की डेट में जो है जियो का फोन अच्छे से मतल़ कि जियो का सिंद् है इसका सबसे बड़ा परपस यह है कि अभी एग्जेस्टिंग जो कर्टमर है इसको क्या हो रहा है प्रोब्लम या हम आप फेस करते हैं जितने भी अपरेटर हैं अगर घर के अंदर हैं क्या प्रोपर नेटवर्क मिल पाता है हर जग हो सकता है आपको मिलता होगा लेकिन आप अगल वगल से पूछिएगा तो उनके घर के अंदर में प्रोपर नेटवर्क नहीं मिलता है उनको बाहर आना पड़ता है नेटवर्क नहीं के कारण क्या होता है बहुत सारे जो इंप्रोटेंट कॉल होता है उसको मिसलोग कर देते हैं बाद में बाहर आते तो पता च सर्विस इस्तमाल करें जिसका रिसीवर चत्पे है पूरे घर में वाइफा नेटवर्क बना हुआ है और ऐसे में दोस्तों इंटरनेट तो अच्छे से इस्तमाल कर पा रहे हैं वाइफाइ की नेटवर्क आपके घर के अंदर बढ़ियां से क्योंकि रोटिंग करकर करके मतलब की वाइफाइ के माध्यम से आपका फोन घर के अंदर या ऐसे एडिया में जहां पर मॉइल का नेटवर्क का टावर नहीं पहुँच रहा है मतलब मुबाइल का निटवर्क आपके फोन में नहीं पहुँच रहा है फिर्विभी आप कॉल किसी भी भी धिना-दिक्त क जो कि smartphone है फिर भी वोग वाईसावर वाईफाई सपोर्ट नहीं करें तो ऐसे में जिनका phone ही सपोर्ट नहीं करेंगा नेटवर्क में पूरा इस्ट्रेक्ट्चर या इन्फरास्ट्रेक्ट्चर है उसको इंप्रूब भी कर देगा तो क्या होगा तो पब्लिक जो है सर्विस को इस्तमाल नहीं कर पाएंगे ऐसे में आप अपने फोन का जो एस्पेसिफिकेशन देखिए आप अपने स्मार्ट फोन का पेज पे जाए जिसका भी पर्चेंज किये है उसमें डिटेल इस्पेसिफिकेशन में देखे कि वाइस और वाइफाई सपोर्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है चुकि फ्यूचर इसी ही पर है इससे ले लेटर मैंने बहुत पहले भी सूचा था कि मैं वीडियो बना दू लेकिन फिर सुचा कि जब तक इंप्लिमेंट नहीं होगा यह टेक्निलोजी तब तक नहीं हो जैसे ने एटल किया मैं सुचा कि आपके साथ आप पहले से वाइसरा कि बारे में जानते थे दूसरी बात कि कि आपका फोन वाइसरा वाइफाइ सपोर्ट कर रहे नीचे कोमेंट से क्यों मैं ज़रूर बताएब और चुकि इंफ्वरमेशन बहुत इंपरेंट है तो आपकी बीजिमिदारी बनती है अपने आस-पास के लोगों को जो लेटेस्ट इंफॉर्मेंशन अभेर कर आई है तो शेयर कर दीजेगा पसंद तो पकाया होगा तो इसको तो लाइट बनता ही बनता है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियों